नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? prelims2021 में जो लोग अटेम्प्ट कर रहे हैं उनके लिए कुछ वर्ड्स ऑफ विजडम। लोग थोड़ा टेंशन में कैसे रिवाइज करें सर, क्या करें, पेपर एकदम सर पे आ गया, सर दर्द हो रहा है, परेशानी हो रही है। हेमंत कुमार ने भी यहाँ पे लिखा है सर कैसे रिवाइज करें, दिन ब दिन थकावट लगती है, ऐसा लगता है कुछ रिवाइज ही नहीं किया है। क्या सारे जीएस सब्जेक्ट्स एक ही दिन में रिवाइज करूं या दो-दो घंटे के हिसाब से जीएस सब्जेक्ट उठाऊं या एक दिन में दो जीएस सब्जेक्ट उठाऊं? देखिए 10 अक्टूबर को पेपर है और आज 1 अक्टूबर हो चुका है। अब तक तो आपका रिवीजन जो स्टैटिक टॉपिक है कंप्लीट हो जाना चाहिए या फिर इन द फाइनल स्टेजेस होना चाहिए। मैं आपको एक सिंपल एक बात बताता हूं। जैसे फॉर एग्जांपल सुबह आईआईटी का एग्जाम हो, यूपीएससी का एग्जाम हो, आईआईटी वगैरह के एग्जाम में अक्सर कर ये देखा गया है कि पापा स्कूटर चला के जा रहे हैं और पीछे बच्चे कॉपी खोल के पढ़ रहे हैं। ठीक है, मतलब आप कॉपी खोल के रिवाइज कर रहे हैं तो, तो ठीक है, लेकिन पढ़ने का स्कोप लास्ट कुछ दिनों में ज्यादा बचता नहीं है। बहुत सारे लोग आपको रिवीजन, रिवीजन करिए, जो कुछ भी आपने पढ़ा है उसका रिवीजन करिए, बट पढ़ अब कुछ नहीं पाओगे आप। मैं तो कहूंगा जो मेजर किताबें हैं, लक्ष्मीकांत, स्पेक्ट्रम मॉडर्न हिस्ट्री, ये सब मत उठाओ। हाँ, सवाल सॉल्व करते वक्त, टेस्ट सीरीज सॉल्व करते वक्त किसी कंसेप्ट में आपको प्रॉब्लम आ जाती है, कोई कंसेप्ट रिवाइज करना है जो उस समय पे आपको याद नहीं आ रहा है, तो उस केस में आप किताब उठा के थोड़ा बहुत रेफर कर सकते हो, बट बुक वाइज अब रिवीजन छोड़ दीजिए। हाँ, टेस्ट सीरीज जो अब तक आपने सॉल्व की होंगी, टेस्ट सीरीज में आपके सामने बहुत स्टैटिक और करंट अफेयर्स के क्वेश्चन आए होंगे, उनको आप रिवाइज कर लो और उनसे रिलेटेड कोई कॉन्सेप्ट फंस रहा है तो थोड़ा किताब भी उठा सकते हो। देखो, आप टेंशन छोड़ दो, मैं बता रहा हूं सेलेक्ट वही होने वाले हैं जो पिछले एक डेढ़ साल से मेहनत से पढ़ रहे हैं। ओके, जिन्होंने अभी कुछ महीने पहले ही पढ़ाई शुरू की है, 2-3 महीने पहले, तो अनटिल एंड अनलेस वो बहुत ज्यादा एक्स्ट्राऑर्डिनरी आइंस्टीन नहीं है, उनका सिलेक्शन नहीं होने वाला। मैं आपको डिप्रेस नहीं कर रहा हूं, मैं आपको बहुत बड़ा फैक्ट बता रहा हूं। जिसने मेहनत से एक डेढ़ साल पढ़ाई की है उसके सिलेक्शन के चांसेस हमेशा रहते हैं। कुछ हद तक ये बात डिसाइड करती है कि फाइनल डे आपका दिन कैसा है, आपके सितारे कैसे हैं, सब कुछ सही चल रहा है कि नहीं चल रहा है। एस्ट्रोलॉजी तो मुझे नहीं आती, बट हाँ थोड़ा बहुत एस्ट्रोलॉजिकल फैक्टर्स वहां पे आ जाते हैं। एक दो क्वेश्चन ऊपर नीचे हो गए, आप लिस्ट से अंदर या लिस्ट से बाहर हो सकते हो। तो रही बात रिवीजन की, तो अगर आपने पढ़ते वक्त शॉर्ट नोट्स बना रखे हैं या फिर अगर आपने टेस्ट सीरीज सॉल्व करते वक्त शॉर्ट नोट्स बना रखे हैं, तो उन शॉर्ट नोट्स को आखिरी से 3 से 4 दिन में रिवाइज कर लीजिएगा। अभी के लिए आप टेस्ट दे सकते हो, 1 अक्टूबर है तो 6-7 अक्टूबर तक आप टेस्ट दे सकते हो, लेकिन एटलीस्ट 3 दिन पहले 10 अक्टूबर से, मतलब 8 अक्टूबर से कोई टेस्ट मत देना, या हो सके तो 7 अक्टूबर से कोई टेस्ट मत देना प्रीलिम्स का। उसका रीजन ये रहता है कि जो एक टेस्ट मॉक आप देते हो, उस टेस्ट मॉक के रिजल्ट 2-3 दिन तक आपके दिमाग में रहते हैं। तो मान लो 6 तारीख 8 तारीख को आपने कोई मॉक दिया यूपीएससी का, बहुत अच्छा हो गया, आपके 120 या 110 नंबर आ गए, तो आपका कॉन्फिडेंस एकदम ऊपर उठ गया, तो 2-3 दिन तक आपके दिमाग में रहा। और मान लो आपके गंदे नंबर आ गए, 85-60 नंबर आए, तो आपका बिल्कुल ही कॉन्फिडेंस नीचे गिर गया।
तो वो सब चीजें दिमाग पे प्ले करती हैं। इसीलिए मैं बोलूंगा कि एग्जाम से तीन दिन पहले तक तो कोई मॉक मत देना, पांच छह तक आप ठीक है अपनी टेस्ट सीरीज प्रैक्टिस कर लो, उनको एनालाइज कर लो। अब तक अगर आपने चालीस पचास साठ टेस्ट सीरीज सॉल्व की हैं, उनको ठीक तरीके से रिवाइव कर, रिवाइज कर लो। अगर आपने नोट्स नहीं बना रखे हैं, सिंपल बता रहा हूं, अगर आपने नोट्स नहीं बना रखे हैं तो जो भी पचास से साठ तुमने टेस्ट सीरीज सॉल्व की है उनको ठीक से रिवाइज कर लो, क्योंकि इन टेस्ट सीरीज में करंट अफेयर्स के क्वेश्चंस होते हैं। अगर आपने इनसाइट्स या विजन इस प्रकार की अच्छी कोचिंग की टेस्ट सीरीज सॉल्व की है तो इनके नोट्स को ठीक से पढ़ लीजिए, इनके सॉल्यूशंस को ठीक से पढ़ लीजिए। अगर आपने अपने नोट्स बना रखे हैं वेल एंड गुड, लेकिन पैनिक मोड में मत आओ, क्योंकि पैनिक मोड में आपकी परफॉर्मेंस हंड्रेड परसेंट गलत जाएगी। जितना ज्यादा आपका दिमाग पॉजिटिव होगा ना, उतना ज्यादा चीजें अच्छी होंगी। अगर आपने अच्छे से मेहनत की तो दो तीन एक इंस्पिरेशनल मूवीज देखो, अनब्रोकन एक मूवी है वो देख लो। देखो बिल्कुल घबराओ मत, ठीक है ना, या तो होगा या नहीं होगा, नहीं होने से डरो मत, सिंपल बात। रिवीजन के लिए किताब तब उठाओ जब, किताब तो उठाओ ही मत। अगर आपने किताब के ऊपर हाईलाइटर कर रखा है, हाईलाइट कर रखे हैं इंपॉर्टेंट पॉइंट्स, चलो चलो ठीक है आपने किताब उठा ली। अगर आपने शॉर्ट नोट्स बना रखे हैं वेल एंड गुड, बहुत अच्छी बात है। अगर आपने टेस्ट सीरीज सॉल्व कर रखी है पचास साठ, तो टेस्ट सीरीज पचास साठ सॉल्व करने का ऑब्जेक्टिव ये होता है कि उनको ढंग से रिवाइज किया जाए, क्योंकि जो भी करंट के स्टैटिक और करंट टॉपिक्स हैं वो आपके रिवाइज हो जाते हैं, वहां पे ऑटोमेटिकली रिवाइज हो जाते हैं। तो this is the best way to move forward, क्योंकि अब आप दस दिन में ज्यादा कुछ देखिए कर भी नहीं सकते। जो करना था आपने पिछले एक डेढ़ साल में किया है और वो दस अक्टूबर को पता चल जाएगा, ठीक है। कुछ का होगा, ज्यादातर का नहीं होगा। जिनका नहीं हो रहा है इसका मतलब ये नहीं है कि उन्होंने पढ़ाई नहीं की है, कुछ हद तक उनके सितारे साथ नहीं थे, हो सकता है कुछ गलती रह गई हो, बट वो सोचना नहीं है। आपको ये सोचना है कि जो चार पांच हजार लोग सेलेक्ट होंगे, तीन हजार लोग प्रीलिम्स में, उनमें मैं हूं। बिल्कुल पॉजिटिव माइंडसेट लेके चलो, एकदम पॉजिटिव, ठीक है ना। तो टेंशन मत रखो दिमाग में, टेंशन आपकी आधी परफॉर्मेंस ले जाएगी, ये मेरा आपको कहना है। टेंशन दिमाग से निकाल दो, मोडस ऑपरेंडी बहुत। और एक तो अब एक्सपर्ट की राय लेनी बंद कर दो। अब तक आपने बहुत दिमाग लगा लिया होगा और अपनी स्ट्रेटजी भी डिवाइस कर ली होगी। अपनी गट फीलिंग पे भरोसा रखो, दुनिया जहान की बातें मत सुनो। तीन चार तरीके हैं यहाँ पे चीजों को रिवाइज करने के, जो बेस्ट दिख रहा है उसको उठा लो। और एक कहते हैं ना कि लॉजिकल स्ट्रेटजी बनाओ, क्योंकि अब आप, आपको अगले पांच छह दिन में जो करना है वो करना है, अब आपके पास समय नहीं है, तो पांच छह दिन वाली स्ट्रेटजी बनाओ। किताबें इसमें उठा नहीं सकते, नोट्स रिवाइज कर लो जो आपके हैं, ठीक है, और टेस्ट सीरीज रिवाइज कर लो अगर आपने सॉल्व की है, बेस्ट अगर आपके पास नोट्स नहीं है तो। और अगर टेस्ट सीरीज सॉल्व की है तो मैं तो बोलूंगा टेस्ट सीरीज जरूर रिवाइज करो, फायदा मिलता है इसका। And best of luck to all of you.